दोस्तों, आज की इस क्लास में देखेंगे कि gds का फर्स्ट मेरिट लिस्ट जो जारी हुए हैं उसमें मिनिमम कट ऑफ कितनी गए हुए हैं और हाई कट ऑफ कितने परसेंट के स्टूडेंट को उठाए गए हैं। और आज की इस क्लास में जानेंगे कि आप लोगों का सेकेंड मेरिट लिस्ट जो जारी होंगे उसमें मिनिमम कट ऑफ कितने हैं जो कि आप लोगों का सिलेक्शन होने की संभावना है। तो चलिए आज की क्लास में आप लोग अंत तक बने रहें, सभी डाउट को आज की क्लास में क्लियर करेंगे कि आप लोगों का सिलेक्शन कितने परसेंट है तो होगा या नहीं होगा। तो सबसे पहले जानते हैं कि फर्स्ट मेरिट लिस्ट जो जारी हुए हैं इसमें आप लोगों का सिलेक्शन जो ये देख सकते हैं आप लोगों का यहाँ पे Bihar circle first merit list यानी ये शेड्यूल टू का है। इस बार का जो तीस हज़ार इकतालीस पोस्ट में वैकेंसी निकाली गई थी उसी का रिजल्ट जारी कर दिया गया। शेड्यूल टू का फर्स्ट मेरिट लिस्ट की रिजल्ट डिक्लेयर कर दिए गए हैं। और इसमें आप लोगों का जो है कि कटऑफ जो है देख सकते हैं, कटऑफ कुछ इस तरह से आप लोग का है, यानी कि अधिकांश जो अभी कटऑफ देखने के लिए मिल रहा है नाइन्टी से प्लस स्टूडेंट का देखने के लिए मिल रहा है। कुछ ऐसे स्टेट हैं, सर्किल की बात करें वहाँ का भी कटऑफ आप लोगों का अस्सी और पचासी भी देखने के लिए मिला है। ये बिहार की कटऑफ है और आप लोग भी अदर स्टेट से हैं तो वहाँ का भी कटऑफ देख सकते हैं। ऑलरेडी इससे पहले की क्लास में बताएं कि रिजल्ट आप लोग कैसे चेक करेंगे, आप लोग कैसे देखेंगे, उसमें कटऑफ देख पाएंगे आप लोग। चलिए आज की इस क्लास में जानेंगे कि आप लोगों का फर्स्ट मेरिट लिस्ट में मिनिमम कटऑफ कितनी है और सेकेंड मेरिट लिस्ट जो जारी होंगे उसमें आप लोगों का एक्सपेक्टेड कटऑफ कितनी रहने वाली है। तो चलिए आज की इस क्लास में आप लोग अंत तक बने रहें। सबसे पहले आप लोग यहाँ पे देख पाएंगे ये जो कटऑफ है ये इस बार का है और इस बार में आप लोग का मिनिमम कटऑफ की बात करें तो चलिए दिखाते हैं। इसमें इसमें 85 तक के स्टूडेंट को भी उठाएं, कहीं कहीं 80 से प्लस स्टूडेंट और 80 के 5 के बीच के भी स्टूडेंट को उठाए गए हैं। यहाँ पे जैसे कि आप लोग देख सकते हैं सतासी यानी 87 परसेंट, ये भी इस तरह से आप लोग देख पाएंगे कि कटऑफ इस बार की कितनी रही है। और इससे अनुमान आप लोग लगा सकते हैं कि सेकेंड मेरिट लिस्ट की कटऑफ कितनी जा सकती है। और देखिए कटऑफ तो सेकेंड मेरिट लिस्ट का भी थोड़ा आप लोगों को लगभग देखने के लिए जो उसमें मिलेगा 85 और 80 से प्लस स्टूडेंट का भी सेकेंड मेरिट लिस्ट में होने की संभावना है। ऐसा नहीं कि सभी का हो जाएगा, डिवीजन पे आप लोगों का डिपेंड करेगा कि उस डिवीजन का कट ऑफ कितनी जा रही है। और आप लोगों का बहुत का कहना है कि सर हम लोगों का 80 90 परसेंट है लेकिन हम लोगों का सिलेक्शन नहीं हुआ है। आप लोगों का डिवीजन में जितना वहाँ का कट ऑफ जा रहा है, मान के चलिए आपका डिवीजन जो भी है उस सर्किल का यदि कट ऑफ 95 जा रहा है तो उस कंडीशन में आपका 80 या 85 मार्क्स है तो कैसे होगा सिलेक्शन? इस कंडीशन में आपका सिलेक्शन नहीं होगा। तो ये बात आपको समझनी होगी कि आप लोगों का डिवीजन जो है उसके अकॉर्डिंग आप लोगों का सिलेक्शन हो रहा है और परसेंटेज के बेसिस पे। चलिए जानते हैं कि आप लोगों का इस बार कट ऑफ कितनी आने की रहेंगे। इस बार आप लोगों का सेकेंड मेरिट लिस्ट में लगभग जो है अस्सी फाइव परसेंट से प्लस स्टूडेंट जो भी हैं वो निश्चित रहें, आप लोगों का होने की संभावना हो सकती है कि आप लोगों का मेरिट में नाम आ सके, क्योंकि इस बार जो है तीन वैकेंसी निकाली गई है gds की और इससे पहले दो वैकेंसी की हो चुकी है चयन और उसमें अधिकांश जितने भी अधिकांश परसेंटेज यानी कि कहें तो उनका हाई परसेंटेज वाले स्टूडेंट का सिलेक्शन ऑलरेडी हो चुके हैं। और इस बार भी आप लोगों का फर्स्ट मेरिट लिस्ट जारी जो है इसमें भी आप लोगों ने ये देखें कि रिजल्ट जो जारी हुए इसमें भी कुछ ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका हाई कट ऑफ है, उनका भी सिलेक्शन हो चुके हैं। हो सकता है कि आने वाले आप लोगों का सेकेंड मेरिट लिस्ट में उसमें कुछ ना कुछ कट ऑफ तो कम जाएगी, तो इससे आप लोग जरूर अनुमान लगा सकते हैं कि ये कट ऑफ देख के कि आप लोगों का सेकेंड मेरिट लिस्ट, और बहुत से अभ्यर्थी का डाउट ये भी है कि सेकेंड मेरिट लिस्ट जारी होगा या नहीं होगा। सेकेंड मेरिट लिस्ट जरूर जारी होंगे। ये अभ्यर्थी जितने भी मान के चलिए डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन का कार्य अभी चल रहा है, ये डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन का कार्य जो बीस यानी पंद्रह से बीस दिन के अंदर होंगे, और ये आप लोगों का कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लेके जाना होगा ये वीडियो आपको इस चैनल पे पहले से अपलोडेड है, आप लोग देख सकते हैं, और वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा, वहां से भी आप लोग देख पाएंगे। और ये कार्य आप लोगों का होने के बावजूद जितने भी अभ्यर्थी डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए भाग नहीं लेंगे या नहीं पहुंचेंगे किसी भी कारणवश, मान के चलिए वो फॉर्म भरते समय अपना डॉक्यूमेंट्स गलत अपलोड कर दिए या और कोई भी हो वजह, लेकिन उनका वहाँ पे सिलेक्शन नहीं हो पाया किसी कारणवश, वो जो सीट बचेंगे उन पे आप लोगों का सेकेंड मेरिट लिस्ट जारी होगा। ये आप लोग निश्चित रहें, सेकेंड मेरिट लिस्ट जरूर जारी होगा। ये आप लोगों का अपडेट जैसे ही इसके रिगार्डिंग कुछ भी आता है तो सबसे पहले आपको इस चैनल के माध्यम से देखने के लिए मिल जाएगा। यदि अभी तक आप लोग इस चैनल से नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइए, इसी तरह के अपडेट मिलती रहती है सही समय पे, और अपने दोस्तों में भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि वह भी सही अपडेट से वंचित ना रह सके। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे।